नमस्कार दोस्तों, JOBS & CAREER में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो फाइनली रेलवे के ऊपर फिर से एक रिक्वायरमेंट आया है और वो भी group D के लिए, और बहुत सारे वैकेंसीज है क्योंकि एक नोटिस जारी किया गया था। आप इस नोटिस को देख सकते हैं, करीबन करीबन 3 लाख वैकेंसीज यहाँ पे आ, खाली है और जिसके लिए 1.5 लाख टोटल यहाँ पे पद के लिए फॉर्म निकल के आया है। तो इस JOB के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे इसका सारे डिटेल्स मैं इस वीडियो में डिस्कशन करूँगा, तो प्लीज़ लास्ट तक देखना, डिटेल्स में देखना और कंटिन्यू इस वीडियो को कंटिन्यू करिएगा। तो चलो देख लेते हैं JOB के डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले मैं नोटिफिकेशन के ऊपर चला जाता हूँ। यहाँ पे देखिए अलग-अलग जगह पे अलग-अलग पोस्ट में आ, कितने सारे वैकेंसीज है आप देख सकते हैं। देखिए सेंट्रल रेलवे के ऊपर कुल मिलाकर जो वैकेंसीज है, टोटल जो वैकेंसीज है आप देख सकते हैं 9345। उसी तरीके से ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे के ऊपर 3563 के आसपास और ईस्टर्न कोस्ट रेलवे के ऊपर 2555 वैकेंसीज है। Eastern railway C W, C L W and metro के ऊपर करीबन 10,873 वैकेंसीज है। नॉर्थ सेंट्रल रेलवे के ऊपर 4,730 वैकेंसीज, नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे के ऊपर 4,000 वैकेंसीज है। साथ ही साथ नॉर्थ वेस्ट रेलवे के ऊपर 5,200, नॉर्थ साथ ही साथ फ्रंटियर रेलवे के ऊपर 2,800 और नॉर्थ रेलवे आरसीएफ के ऊपर 13,150 के आसपास। तो साउथ सेंट्रल रेलवे के ऊपर 9,300, साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे के ऊपर 16,064 टोटल वैकेंसीज है। साउथ ईस्टर्न रेलवे के ऊपर 4,900, साउथ वेस्टर्न रेलवे के ऊपर 7,100, साउथ रेलवे के ऊपर 9,500 and west west central railway के ऊपर 4,000 एंड वेस्ट रेलवे के ऊपर 10,700। तो ओवरऑल कुल मिलाकर एक लाख मोटा मोटा मोटी देखा जाए तो one lakh three thousand seven hundred sixty nine. तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ 1 लाख से भी ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पे निकल कर आ रहा है। और इसके लिए जो टोटल पोस्ट है वो किस किस के लिए पोस्ट रहेगा, असिस्टेंट पोस्टमैन। आप देखिए असिस्टेंट जो पॉइंटमैन है उसके ऊपर, असिस्टेंट जो पॉइंट्समैन है उसके लिए पर उसके ऊपर करीबन 14,870 वैकेंसीज है। असिस्टेंट जो ब्रिज है उसके ऊपर 913 वैकेंसीज, उसके साथ साथ ट्रैक मैनेजमेंट ग्रेड 4 के लिए 40,721 वैकेंसीज, कुल मिलाकर 56,500 वैकेंसीज यहाँ पे दिया गया है। तो इस वैकेंसीज के हिसाब से आपको अप्लाई करना होगा। तो पूरा डिटेल्स का नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है, इस नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद अप्लाई करिए। मैं कुछ और भी पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। देखिए इस पोस्ट के लिए अप्लाई जब आप करेंगे तो आपका एज लिमिट मेंशन किया गया है, उस एज लिमिट को आप देख सकते हैं 18 टू 33 ईयर्स तक आपको एज लिमिट दिया गया है। बेसिकली जनरल कैटेगरीज के लिए 18 से 33 ईयर्स तक, और आपका एज लिमिट जो है वो 2009 और वो भी फर्स्ट ऑफ जुलाई, इस एज इस ल, मतलब डेट के डेट वाइज आपका एज 18 टू 33 ईयर्स होना चाहिए। और एस सी एस टी के लिए ओबीसी के लिए रिलैक्सेशन रहेगा, जैसे ओबीसी के लिए 3 साल, एस सी एस टी के लिए 5 साल और एक सर्विसमैन और अदर्स कैटेगरीज के लिए और भी एक्सटेंड किया गया है। फिजिकल हैंडीकैप के लिए 10 साल तक एक्सटेंड भी किया गया है। तो एज लिमिट को यहाँ पे चेकआउट करिए, आपका जो एज है उस हिसाब से, और उसके बाद आप अप्लाई करिए। तो कैटेगरी वाइज आपको पूरा का पूरा डेट मेंशन किया गया है, उस उस सालों के अंदर आपको जन्म हुआ है तो आप जरूर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन को अप्लाई करने के लिए आपको कुल मिलाकर फाइव हंड्रेड रुपीज़ देना होगा और S C S T, physical handicap, ex serviceman, female categories के लिए ढाई सौ रुपीज़ देना होगा। तो ऑनलाइन आप नेट बैंकिंग, यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं, जहाँ पे आपको एसबीआई चालान लेकर एसबीआई ब्रांच में जाना होगा, पोस्ट ऑफिस के चालान लेकर पोस्ट ऑफिस में जाना होगा, तभी इसको पेमेंट आप कर सकते हैं। तो इस JOB के लिए पूरा डिटेल्स को पहले एक बार चेकआउट करिए, एक एक करके मैं टोटल डिटेल्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अभी देखिए जो एग्जामिनेशन होगा, जो सीबीटी टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसमें से आपको टोटल एग्जामिनेशन का जो ड्यूरेशन रहेगा 90 मिनट्स, उसमें जनरल साइंस के ऊपर 25 क्वेश्चन रहेगा, मैथ्स के ऊपर 25 क्वेश्चन और जनरल्स के ऊपर 30 मार्क्स का टोटल एग्जाम होगा और जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स के ऊपर 20 मार्क्स, मतलब रीजनिंग 30 मार्क्स और करंट अफेयर्स 20 मार्क्स, कुल मिलाकर 100 मार्क्स का आपको एग्जाम देना होगा। और इस एग्जाम के बाद आप देख सकते हैं the examination duration will be 120 minutes. तो इस टाइम के अंदर अंदर आपको एग्जामिनेशन को कंप्लीट करना होगा। तो उसके बाद आपका कुछ फिजिकल टेस्ट भी लिया जाएगा। तो जहाँ पे फिजिकल टेस्ट में आपको मेल के लिए 35 के जी लेकर आपको 100 मीटर्स रन देना होगा और वो दो मिनट के अंदर अंदर। और उसी तरीके से फीमेल्स के लिए 20 के जी वेट लेकर 100 मीटर्स का रन देना होगा, वो भी दो मिनट के अंदर अंदर। तो कुछ इस तरीके से आपको फिजिकल फिटनेस भी मेंटेन करना होगा, तभी आप फाइनली यहाँ पे सिलेक्शन हो पाएंगे। और सारे चीज़ करने के बाद आपको एक इंटरव्यू भी फेस करना होगा और उसके बाद आपको अप्लाई करना, आप उसके बाद आपको JOB मिलेगा। तो बेसिकली how to apply, कैसे आप अप्लाई करेंगे उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, उस लिंक में जाकर क्लिक करना और यहाँ पे जो जो नो डेटा चाहिए गया है, जैसे फ़ोटो, आपका signature, S C S T हो तो आपको सर्टिफिकेट चाहिए, उसके बाद आपको क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट चाहिए, साथ ही साथ आपका जो एडमिट कार्ड है एम टेन प्लस क्लास का, वो भी आपको यहाँ पे अटैच करना होगा। सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है, इस डिटेल्स को आपको ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद अप्लाई करना है। तो I hope video में जानकारी आपको अच्छा मिला होगा। अगर मिला है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए, इसी तरीके से अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।